हेलो फ्रेंड्स आप स्वागत है आपके अपने यूटूब जानल सल्फिदा पिटबूल पर आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सेयर करूंगा कि आप जर्मन सेपर डोग के लोंग कोट और मीडियम कोट को कैसे पहचाने इन दोनों के प्राइज पर वी डिसकस करेंगे कि दोनों के प्राइज में कितना डिफरेंस होता है चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो अभी तक आपने हमारे यूटूब जैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन बैल को अन करें ताकि हमारे अनिया अलियर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास बहुत कि सबसे पहले बात करेंगे मीडियम कोट की तो मीडियम कोट इसके बाले छोटे होते हैं मतलब अगर आप उनके बालों में आत फिरोगे तो आपके आतों के बाल सुपेंगे नहीं इसका बोड़ी साइज लोंग कोट से जादा होता है बात करें लोंग कोट की ते इसके बा बालों के काण इने गर्मी ज़्यादा लगती है तो आप अफते में दो या तीन बार इन्हें जरूर नहलाए और सर्दियों में आप 15 दिनों में एक बार इन्हें नहला सकते हैं जर्मन सेपट डोग का टेम्परामेंट आई होता है इसलिए आप इनका मेंटेनस भी काफी ज़्यादा होगा आपको गर्मिय में एक अकुलर के नीचे रखना होगा परना इन्हें गर्मियों से प्रोब्लम हो सकती है गर्मियों से इने लूज मोशन हो सकते हैं कि जर्मन सैपर्ट डोग को कभी भी धर्म घाना मत दें होसके तो इन्हें दिन में एक वाइटन्डा पानी दें जिससे इनकी गर्मी कुछ अत्त कम होसके जर्मन सैपर्ट डोग लेने से पहले आप उसके मदर फादर को जैक करें कि यह दोनों लॉंग कोट है या दोनों लिए पहले जैन दें कि जो उसके मदर फादर हैं वे दोनों सेम कोट के होने चाहिए पपी लेते हों कि जल्दवाजी मत करें वरना आपको प्रोब्लम हो सकती है क्योंकि डोग हमारी लाइफ में एक मेन अदा करते हैं क्योंकि हमारे साथ 10-15 साल तक रहते हो और अगर यह लो क्वालिटी के डोग निकला तो फिर आप इसे छोड़ भी ने सकते फिर भी आप इसे अपने साथ रखना होगा तो जल्दवाजी बिलकुल मत करें और हमेशा सोच समझ कर और अच्छी क्वालिटी का डोग लें जिससे आपको भी उसके साथ रहने में मज़ा है आई उसके साथ रहने में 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 जिससान होगा है ़ी ने से वालिटी का यह यहाँ व्वाब भी ने बिलकुल मत करें जबना होगा जना है ओप रहा है पिलका यहाँ जिससान है आपको जापको चुद़।